पर अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुए सडक पर बूड़े विसे बच्चे तक आए दिन चोटिल होते रहते हैं सडक पर पड़ी गिट्टी और गड़ों में फस कर कई गड़ियां भी गिर चुकी है जिसके कारण कोई न कोई चोटिल होते ही रहते हैं यहां के पारसत जी किसी बड़े घटना होने के इंतिजार कर रहे हैं यहां के कुछ शेत्री नागरिकों ने अपना गुस्सा भी दिखाया और धर्णा भी दिया उनका कहना है कि सड़क की हालत बच से बत्तर हो चुकी है और सुनने वाला कोई नहीं स्री राम चंद्र चुन्नू मिस्रा किशोर अंकिस शग्ता इन सभी की एक समस्या है सड़क की खसता हालत है और कोई सुनवाई नहीं अंदेखी के अलावा कोई दूसरा कारण नहीं हो रहा है सभी कार कागजी कारवाही पर चल रहे हैं जमीन की हकीकत कुछ और है और आप इस वीडियो में देख सकते हैं कानपूर के अधिकतर सड़कों की ऐसी ही हालत है एचन कानपूर से विश्वनाजी के साथ रादिश शेम की खास रपूर